कई बार ऐसा होता है जब आप पानी भरने चाते हैं तो आपके नल में पानी आने की जगह सूसू की आवाज आती हैं जब आप नहाने जाते हैं तो आपके नल में से पानी नहीं आता है और इस तरह से कई बार आपने जल की कमी यानि जल संकट का सामना ज़रूर आपने किया होगा चाहे घर में चाहे स्कूल में या किसी और जगा पे जब आपको पानी की ज़रूरत हो और पानी की पूरी पूर यानि जल की कमी होने के कारण होने वाली समस्या के बारे में पढ़ने वाले हैं। और इसके अंदर हम यह भी जानेंगे कि किस तरह से हम पानी से जुड़ी समस्याओं का समाधान निकाल सकते हैं। करना पढ़ता हैं। तो कहानी यानि इस लेक की सुरवात कुछ इस तरह से होती है कि इसमें जो लेखक हैं इसके वे आपसे पहले प्रश्न पोचते हैं। कहां से आता है हमारा पानी और फिर कहां चला जाता है हमारा पानी। हमने कभी इस बारे में कुछ सोचा है। सोचा तो नहीं होगा शायद पर इस बारे में पढ़ा जरूर है यानि क्या आपको मालुम है कि आपके घर में ये पानी कहां से आता है और फिर ये पानी कहां चला जाता है तो आप सभी का उत्तर होगा कि सर हमारे घर में जो नल लगा है यानि जो टैब है उसमें से पानी आता है और अ आप कहोगे सर हमारे घर में जो मोटर लगा हुआ है उसमें से पानी आता है और जब मैं पूछूँगा कि मोटर में पानी कहा से आता है तो आप कहोगे सर धरती यानि जमीन से पानी आता है अगर मैं पूछूँँ जमीन में पानी कहा से आता है तो आप कहोगे सर बरसात से य पानी को निकालते हैं, टंकी में खटा करते हैं, और फिर टंकी में से इस पानी को अपनी जरूरत के हिसाब से हम टैव यानि नल को खोल करके निकाल लेते हैं, लेकिन कई बार ऐसा होता है कि इस चक्र में कहीं न कहीं कोई कमी आ जाती है, और पानी हमें नहीं मिल पाता है, इ नहीं सोचा है भुगोल की किताब पढ़ते समय जकल चक्र जैसी बाते हमें बताई जाती है एक सुन्दर सा चितर भी होता है इस पार्ट के साथ सूरज, समुंदर, बादल, हवा, धर्ती, फिर बरसात की बूंदे और फिर भी बहती हुई एक नदी और उसकी किनारे बसा तु सम्मुंदर में मिलती देखती है चितर में कुछ और तीर बने होते हैं रहते हैं सम्मुंदर में उठे भाप बादल बनकर पानी में बदलती है और फिर इन तीरों के सहारे जल की यात्रा एक तरफ सुरू होकर सम्मुंदर में वापस मिल जाती है जल चक्र पूरा हो जाता ह यानि जलचकर का मतलब यह है कि आपके घर में जब वो पानी आता है वो पानी का जो पूरा क्रम है उसके बारे में कि पहले क्या होता है कि जो सूरज की गर्मी जब जादा पड़ती है ठीक है सूरज से जो गर्मी जादा पड़ती है तो जो बादलों में पानी खटा होता है वह पानी बरसने लग जाता है और जब वो पानी बरसता है तो वो समुदर में जाके इखटा हो जाता है और जब वो समुदर में इखटा हो जाता है तो फिर वो पानी आपके घरों में आता है लेकिन कई बार जब पानी की इस्तमाल हम बहुत ज़्यादा करते हैं और समुद्र में गर्मी के कारण पानी की कमी हो जाती है तो ये पानी भाब बनकर बादलों में चला जाता है और फिर भाब से ये पानी जब इखटा होकर बादलों में बहुत ज़्यादा होता है तो ये बरसात के रूप में दुबारा जमीन पे आ जाता है तो ये चक्र चलता है जिसे हम जल चक्र कहते हैं और अगर इस जल चक्र में पाने की कहीं कमी हो जाए तो हमें एक समस्या का सामना करना पड़ता है तो उसी के बारे में आपने जल चक्र के बारे में आपने जरूर कहीं ने कहीं पढ़ा होगा या सुना होगा आपकी जो भुगोल की किताब होती है या जोगरफी की किताब होती है उसके अंदर जल चक्र के बारे में इस तरीके से बताया जाता है यानि कि पानी का करम कि कैसे हुए आसमान से जमीन पे आता है और जमीन से किस तरह से भाप बनकर बादलों में चला जाता है और फिर बरशात के रूप में फिर से जमीन पे आता है तो यह जो जल का चकर चलता है इसी को जल चकर बोला जाता है यह तो हुई जल चकर की किताबी पर अब तो हम सब के घरों में स्कूल में माता पिता के दफ्तरों में कार खानों और खेतों में पानी का कुछ अजीब सा चक्कर सामने आने लगा है यानि जल चकर तो वह चकर है जो कि प्रैकरतिक रूब से चलता है, लेकिन आजकल हमारे घरों में, हमारे मम्मी पापा के ओफिस में और खेतों में पानी की एक अलगी समस्या का सामना हमें करना पड़ता है, नलों में अब पूरे समय पानी नहीं आता है, नल खोलो तो उसमें पानी के बदले सूंसूं की आवाज आने लगती है पानी आता भी है तो बेवक्त यानि पानी आने का कोई fix time नहीं है यानि उसका किसी भी समय पानी आ जाता है कभी देर रात तो कभी भोर सवेरे मिठी नीद छोड़कर घर भर की बाल्टियां बरतन और घड़े भरते फिरो यानि पानी किसी एक fix time पर नहीं आता है और कई बार तो बहुत जादा सुबह में पानी आता है और कभी कभी तो ये देर रात को यानि जब हम सो रहे होते हैं हमें मिठी नीद यानि गहरी नीद आती है उसे छोड़ करके हमें घर में जो भाल्टी होती है बरतन होते हैं घड़े यानि मठको को हमें भरना पड़ता है पानी क्यों लेकर कभी कभी कहीं कहीं आपस में तु तु मैं में भी होने लगती है यानि लोग पानी भरने को लेकर के आपस में लड़ाई भी करते हैं रोज-रोज के इन जगडों टंटों से बचने के लिए कई घरों में लोग नलों के पाइप में मोटर लगवा लेते हैं इससे कई घरों का पानी खीच कर एक ही घर में आ जाता है यह तो अपने आसपास का हक चीनने जैसा काम है लेकिन मजबूरी मानकर इस काम को महले में कोई एक घर कर बैठा तो फिर और कई घर यही करने लगते हैं पानी की कमी और बढ़ जाती है शहरों में तो अब कई चीजों की तरह पानी बिकने लगा है यह कमी गाओं सहरों में ही नहीं बलकि हमारे परदेशों की राजधानियों में और दिल्ली, मुंबई, कोलकाता, चन्नई और बैंगलोर जैसे बड़े सहरों में भी लोगों को भयानक कस्ट में डाल देती है देश के कई हिश्चों में तो अकाल जैसी हालत बन जाती है यह तो हुई गर्मी के मौसम की बात यानि पानी की इतनी कमी होती है कि हमारे गरों में पानी नहीं आ पाता है अब कुछ सहरों के नाम लिए गए हैं जिसमें दिल्ली, मुंबई, कोलकाता यह कुछ ऐसे सहर हैं जहाँ पर पानी खरीदना पड़ता है यानि जमीन के अंदर से पानी नहीं आता है और हमें पानी की समस्यां का सामना करना पड़ता है और कभी-कभी तो ऐसा होता है जब गर्मी का मौसम होता है तो पानी का आकाल यानि पानी की बहुत ज़्यादा कमी का हमें सामना करना पड़ता है और ये सब गर्मी के ही समय नहीं बलकि आजकल तो ही हर मौसम में भी हमें देखने को मिलता है लेकिन बरसात के मौसम में क्या होता है लोग सब तरब पानी को पानी ही बहने लगता है हमारे तुम्हारे घर, स्कूल, सडको, ट्रेल की पट्रियों पर पानी भर जाता है देश की कई भाग बाड में डूब जाते हैं यह बाड ना गाओं को छोड़ती है और ना ही मुंबई जैसे बड़े सहरों को कुछ दिनों के लिए सब कुछ थम जाता है, सब कुछ बह जाता है यानि पानी से जुड़ी हमें दो तरह की समस्या का सामना करना पड़ता है एक जब पानी की कमी होती है तो हमें पानी की कमी होने की वज़े से अकाल का सामना करना पड़ता है जह हमें पीने के लिए, खाने के लिए, नहाने के लिए और अपने काम के लिए हमें पानी नहीं मिलता है लेकिन जब बारिज का मौसम आता है तो हमें बार का समस्या हमारे सामने आ जाती है यानि पानी इतना ज़्यादा हो जाता है कि हम उसका इस्तमाल भी ठीक से नहीं कर पाते हैं यानि पानी से जोड़ी दो तरह की समस्याओं का हम सामना करते हैं एक तो जब पानी की कमी होती है तो उसे हम आकाल के रूप में बोल देते हैं और जब पानी की बहुत ज़्यादा हो जाती है, यानि कि पानी की जब बढ़ोतरी होती है, पानी की ज़रुत से ज़्यादा जब हमारे सामने आ जाता है, तो हमें बाड का सामना करना पड़ता है। और जब जब ज़्यादा बारिश होती है, पानी को हम सुरक्षित नहीं रखते हैं, तो भी एक समस्या को सामना करना पड़ता है। वो अकाल हो, चाहए हों बाड़ हो, कई बार आपने पानी को भूरते समय इस तरह की लंबी लाइन जरूर देखियोंगी, जहाँ लोग अपने बर्तनों को इस तरह से लाइन में लगा करके पानी को भूरते हैं, यानि कि पानी की कमी के कारण इस तरह की समस्या का सामना हमें करना पड़ता है ये हालात हमें बताते हैं कि पानी का बेहद कम हो जाना और पानी का बेहद जादा हो जाना यानि अकार और बाड एक ही सिक्के के दो पहली हुए है यदि हम इन पानी को ठीक से समझ सके और समभाल ले तो इन कई समस्याओं से छुटकारा मिल सकता है चलो थोड़ी देर के लिए हम पानी के इस चक्र को भूल जाएं और याद करें अपनी गुलक को जब भी हमें कोई पैसा देता है हम खुश होकर दोड़कर उसे जट से अपनी गुलक में डाल देते हैं यानि अभी थोड़ी देर के लिए आपको बोला जा रहा है कि पानी की जो दोनों समस्याओं इसको भूल जाते हैं और आपके घर में जब कोई महमान आते हैं तो आपको कुछ न कुछ पैसे देखे जाते हैं और आप क्या करते हो उस पैसे को अपनी गुलक में रख लेते हो उसे समभाल कर तो उसी तरह से यहाँ पर पानी की कमी और पानी की जादा होनी की समस्या का समधान भी हम गुल्लक के रूप में कर सकते हैं कैसे चलिए आगे पढ़ते हैं एक रुपिया, दो रुपिया, पांच रुपिया कभी सिखें तो कभी बड़े बड़े नोट सब इसमें धीरे-धी में जमा होते जाते हैं यानि आपकी गुल्लक की बात की जा रही है कि जब आप अपने गुल्लक में कभी एक रुपिया जमा करते हो, कभी दो रुपिया जमा करते हो, कभी पांच रुपिया यानि जितने भी पैसे आपको मिलते हैं आप धीरे धीरे उसमें जमा करते चले जाते हैं फिर जब कभी हमें कुछ पैसों की जुरत पड़ती हैं तो इस गुल्लक की बचत का उपयोग कर लेते हैं यानि जब आप पैसों की आपको जुरुत पड़ती है किसी काम के लिए, तो आप क्या करते हैं, जो इस गुलक में आपने पैसे खटा कर रखे थे हैं, एक रुपिया दो रुपे, यानि जिस तरह से भी आपने पैसे जोड़े थे, उन सारे पैसों का इस्तमाल आप कर सकते है इस गुल्लक में से पैसे निकाल के तो उसी तरह से यहाँ पर आपको बताया जा रहा है कि हमारी धर्ती यह जो है जमीन है यानि नेचर ने जो हमें संसाधन दिये उसके बारे में आपको बताया जा रहा है कि हमारी यह धर्ती भी इसी तरह की खूब बड़ी गुल्लक है मिट्टी की बनी इस विशाल गुल्लक में प्रकरती वर्सा के मौसम में खूब पानी बरसाती है तब रुपियों में भी कई गुना केंती इस वर्सा को हमें इस बड़ी गुल्लक में जमा कर लेना चाहिए यानि जिस तरह से आपके पास कभी कभी खूब सारा पैसा होता है तो आप लोग गुल्लक में समाल लेते हैं उसी तरह आपको बताया जा रहा है कि जो हमारी धर्ती है ये भी बड़ी गुल्लक है यानि जब हमारे पास पानी की जादा होता है, यानि बरसात होती है, तो हमें पानी को धर्ती की अंदर समभाल कर रखना चाहिए, जैसे हम गुलक में पैसे समालते हैं, उसी तरह से हमें पानी को धर्ती रूपी इस गुलक में भरना चाहिए, हमारे गाउं में, सहर में जो जील में नदी में हर इस जगह पे जहां पर हम पानी को सुरक्षित रख सकते हैं तो धर्ती रूपी इस गुल्लक में हमें पानी एकटा करना चाहिए इनमें जमा पानी जमीन के नीचे छिपे जल के भंडार में धीरे-धीरे रिसकर छनकर जा मिलता है और जब हम तलाब में न इससे हमारा भूजल यानि जो जलो का एक भंडार है हमारे पास ठीक है वहाँ पर यानि भंडार समरिद्ध हो जाता है यानि जब हम पानी को तलाब में जील में सुरक्षित रखते हैं यानि इनके साफसफाई करके पानी को एकटा होने देते हैं तो ये पानी हमारे जमीन क पानी के अंदर जो पानी है उसके साथ जा मिलता है और इखटा हो जाता है पानी का ये खजाना हमें दिखता नहीं है लेकिन इसी खजाने से हम बरसाथ का मौसम बीच जाने के बाद पूरे साल भर तक अपने उपयोग के लिए घरों में खेतों में पाटशालाओं में पानी लेते हैं यानि ये जो पानी जमीन के अंदर इखटा हो जाता है और जब बारिश की मौशम खतम हो जाती है तो हम इन पानी को जमीन के अंदर से जो हमारे हैंड़ पंप होते हैं यानि जो नल होते हैं जो हमारे मोटर होते हैं उन सब को चला करके इन पानी को हम निकाल लेत तो जब पानी की कमी होगी तो हम इन पानी को दुबारा इस्तमाल करने के लिए निकाल सकते हैं जमीन रूपी इस गुलक से लेकिन एक दोर ऐसा भी आया जब हम लोग इस छिपे खजाने का महत भूल गए और जमीन के लालच में हमने अपने तलाबों और कचरों से पाट कर भ लोग नहीं कर रहे हैं बलकि जमीन के लालच में हम लोगों ने ऐसा किया है कि जो तलाब हमारे घर के आसपास हुआ करते थे वह हमने कचरों से इसे भर दिया है और जमीन के बराबर इसे समतल बना दिया है और इसी की वज़े से यहाँ पानी इखटा नहीं होता है और जब सिनेमा घर आदी खड़े हो गए है यानि हम लोगों ने क्या किया जो नदी तालाव वगेरा हमारे घर के आसपास थे जहाँ पर पानी खटा होता था आजकल हमने यहाँ पानी खटा होने नहीं दिया बलकि जमीन के लालच में अपने मकान, बाजार, स्टेडियम, सिनेमा घर और अपनी जरूरतों के लिए हम भूल चुके हैं कि जमीन भी पानी का गुल्लक है जहां हम पानी का इखटा कर सकते थे इस बड़ी गलती की सजा अब हम सबको मिल रही है गर्मी की दिनों में हमारे नल सूख जाते हैं और बरसात के दिनों में हमारी बस्तियां डूबने ल बलकि हमारे नल कैसे हो गए हैं अब सूख गए हैं अब बरसात के दिनों में हलात ऐसे होते हैं कि इतना सारा पानी हो जाता इखटा कि जहां पर हम रहते हैं हमारी जो बस्तियां वो पानी अधिक होने की वज़े से डूबने लगती हैं इसलिए हमें आकाल और बार से बचन जब बरसात हो तो उसे थाम लें यानि उस पानी को हम इखटा कर लें अपना भूजल यानि जमीन के अंदर जो जल है उसे भंडार को सुरक्षित रखें अपनी गुलक भरते रहें गुलक का मतलब यहां पर हैं धर्ती रूपी गुलक से हैं जह हम पानी को इखटा कर सकते ह तब ही हमें जरुद के समय पानी की कोई कमी नहीं होगी यानि जब हमें जरुद पड़ेगी हम इन पानी को निकाल सकते हैं इसका इस्तमाल कर सकते हैं यदि हमने जल चक्र का ठीक उपयोग नहीं किया तो हम पानी के चक्र में फस्ते चले जाएंगे यानि ये जो जल चक्र हैं जिसमें पानी जमीन पे आता है और जमीन में खटा होता है और फिर ये गर्मी के कारण बरसात के कारण ये फिर उपर चला जाता है नीचे आता है जो चक्र चलता रहता है अगर हमने इसका ठीक से उपयोग नहीं किया यानि पानी को सुरक्षित नह और हम पानी की कमी के कारण में यानि इसके चकर में फज़ आएंगे और हमें बहुत जादा समस्या का सामना करना पड़ेगा यानि इस लेख में जो इसके लेखा के हैं अनुपम मिश्रे आपको यह बताना चाहरे हैं कि अगर आज की समय में हमने अपने जल्स रोतो यानि जल्स तर है यानि पानी के अंदर जो पानी जमीन के अंदर इखटा होता है अगर हम उने उससे सुरक्षित नहीं रखा तो जब हमें जुरत पड़ेगी हमें पानी नहीं मिल पाएगा तो एक तरह से आपको पानी की कमी के बारे में इस लेख में बताया जा रहा है कि पानी के रूप में आपको बताया जा रहा है कि हमें अपने आसपा साप सुत्रा रखना चाहिए जहां भी तलाब हो वहाँ पानी इखटे होना देना चाहिए ताकि ये पानी इखटा हो करके जमीन के अंदर चले जाए और उसके बाद हम इसे दुबारा प्रियोग में ला सके यानि इस लेक के अंदर आपको समस्या भी बताये गई पानी की और पानी को किस रसम सुरक्षित रख सकते हैं उसके समधान के बारे में भी आपको बताया गया तो ये थी एक चोटी सी कहानी या लेक जिसका सीरशक था पानी रे पानी अब आप मुझे कमेंट में बताईए कि करना अपने दोस्तों मेंशे शेर करना और चैनल फ्रेंशेट प्रिपरेशन को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन प्रेस करिए ताकि आपको लिटस वीडियो की नोटिफिकेशन रिसीव हो सकते हैं कोई सजेशन है तो आप मुझे मैसेश पर इंस्टाग्राम पर भेज सकते हैं लिख करके मेरी आइडी है अट दरेट मिस्टर कृष्णा शाह जहाँ आप मैसेश करके मुझे अपनी रिक्वेस्ट सेंड कर सकते हैं कि आप अगली वीडियो किस टॉपिक पर देखना चाहते हैं किस चैप्टर की देखना चाहते हैं किस क्लास के और किस सब इन पार्ट में तो फर्स पार्ट में इतना ही है